फरुक अब्दिल्ला जी नेक्स श्री दिलीब खोष जी धन्वाद स्वापति महद आए पिछले तीन दिन से बजेट पर हम लोग चर्चा कर रहे हैं अच्छे-अच्छे सुझाओ आया है समर्थन विरोध भी होआ है लेकिन इस अमरित काल में मानिय और्फमनत्र जी ने जो अमरित हम लोगों को दिया है उसके लिए मैं उनको और मानिय और पधानमत्र जी को धन्वाद करता हूँ और पहले बाजेट आता था हम लोग बच्पन से देखते थे दूसरे दिन पेपर में हम लोग पढ़ते थे बाजेट क्या है सिगरेट में कितना कर कम हो गया है कॉस्मेटिक्स में कितना कर बढ़ा है गास कितनी कम हुई है गाडियों में कितनी कम हुई है और एक उपर नीचे एरो देके दिखाये जाता था कि कितना कमसम हुआ है और दूसरे दिन फिर rail budget आता था उसमें एक मुख्य बात होता था लोग तुरंत paper देखते थे कि किस पदेश को कितना train मिली है नया train का ही राजनीती होता था अरे इस पर budget होता था लेकिन इस बार का जो budget हुआ है इसमें तो कोई चमक ता नहीं है ऐसा कि देखने में लगया बहुत बड़ा कोई दमाका हो गया है लोग देख रहे थे को बहुत बड़ा गोशना होगा लेकिन पिछले दो साल में जो अतिमारी विश्व को ग्रास किया था उसे देश को समाज को निकालने के लिए जिस प्रकार त्यारी होनी चाहिए मानिये वित्मंत्री जिन उसका प्रयास किया है और अर्तनिती को पट्री में लाना दुनिया के सामने चुनाउती को स्विकार करते हुए कंप्टिशन में आगे बढ़ना और लोगों को फिर एक बार काम में लगाना और गती लाना इसको देखते हुए बज़ेट का प्रस्तिती हुई है पहले बज़ेट के लिए हम लोग एक साल सोचते थे दो साल तीन साल पांसता सोचते थे इस बाज़ेट अगले 25 साल देश को कहा ले जाएंगा हम उसका एक रोड में अप है इसलिए बहुत दूर तक सोच करके बाज़ेट बनाया गया है इसलिए लोगों को नजर में नहीं आ रहा है कि बज़ेट क्या है ये बाज़ेट समाविशी है और महामारी से निकाल करके अर्तनिती को पट्री में लाना और साथ-साथ गती देना दोनों काम इसमें हुआ है मुझे लगता आगे भी होगा और ये पूरा हतासा कट जाएगा और फिर धिरे-धिरे गाड़ी आगे बढ़ेगी हमारे बिपक्ष के मित्रों काफी चर्चा कर रहते अलग-अलग अंकडा दे रहते सवाविक है लेकिन मुझे लगता है कि जैसा कि लोग बिमार हो जाने के बाद मुह का स्वाद टेस्ट चला जाता ना पिछले दो साल की जो बिमारी उसके कारण समाज का और लोगों का वही हाल हुआ है चाहिए अच्छा चीज दीजिए तहीं बुरा चीज दीजिए लोगों को टेस्ट लगता है नहीं मुह में सब खरापी लगता है तो ये सब कटने में थोड़ा सा समय लगेगा उसका इंत किलोमेटर रेलाइन को आधुनिक टेक्नलोजी से और एक्सिडेंट रोहित बनाने के लिए नया प्रयुक्ति और नया देशिय तकनीक से उसका उन्नायन होगा अभी अभी अमारे प्रदेश में जलपाई गुर में बहुत बड़ा च्रेन हाथसा हुआ बहुत लोगों का ज चीजे घुशना हुई आगे दो तीन साल तो उसका उसका आगे भी लाब मिलेगा मानिया अर्टल जी ने देश को महासवड़क में द्वारा जोड़ा था एक भारत सेष्ट भारत का पूरा देश को जोड़ने के लिए पूरा प्रयास किया अभी मानिया प्रदान मंत्री ज पूरा देश को और अर्टमीर की का बढ़ाने के लिए प्रयास भी कर रहे हैं भारत माला और शागडर माला का नाम हमनेसे सुना था उसका नाप देश को मिल रहा है इस बार परवत माला के नहीं जोजना आई है जिससे देश से दूर-दूर प्रदेश में दूर-दूर cucे में जो गाओं में अभी मानिय फारुग अब्दला जी बोल रहे थे जैसा कि कस्मी जमू कास्मिर से लेकर हिमाचल और ना से लेकर हमारे बंगाल के दाजलिंग तक ऐसे के गाओं है सेकड़ों गाओं दूर दूर पहाड़ों में बसे हुए हैं लोगों को सहर से या तो बजा से जाने के लिए घंटों चलके जाना पड़ता है उससे लोगों को निजात मिलेगा और ये परवत माला की जो जोजना है आधुनिक तक्निक से लोगों को जोडने का आने जाने का इसका विलाम मिलेगा पचातर साल के बाद इन लोगों को विकास की सुबिदा मिलेगी इस गर नए नए जोजनाओं में और यह जो नए चींटा जोजना आई है इसको समय लगेगा थोड़ा मैं बसी मंगाल से आता हूँ वहां सरकार है वहां सरकार का एक ही काम है एक ही अभी समस्था है बंगाल में एक ही है गवर्नर हटाओ लगते गवर्नर हट जाएंगा तो सारी स साही समधान हो जाएगी पिछले चार-पांच दिनी पहले मानने गड़कर जी ने एक नहीं घोशना की बंगाल के साथ जुड़े हुए और बंगाल की हाई-वे के लिए लगब डेड़ लाग करोड रुपया का उनुने घोशना किया अगले दो-तीन साल में इसका यह जोजना फलपरसू होगा लेकिन उसके लिए जो जमीन चाहिए हाई-वे के लिए और आज सरकार रुपलपत नहीं करा रही है खाली हाई-वे के लिए नहीं है बाग डोग रहे यारपोर्ट दाज सिलिगोडी में उसके लिए छे सो करो रुपया सरकार के बस पड़ा हुआ है के अं का है इसलिए उसकी समाधन नहीं हो रही है फैक्टरी के लिए जमीन नहीं है हाई-वे के लिए नहीं है रेलवे के नहीं है यारपोर्ट के लिए नहीं है तो फिर विकास कहां से होगा नोकरी चाकरी कहां से होगा लोगों के बास काम से कहां आएगा राज सरकार इसमें ला लोगों का कि दीन का मिलता है और सबसे ज्यादा पैसा उसके लिए बंगाल सरकार मिलता है उससे गरीब लोग का गुजरा होता है केंदर का पैसा हुआ भेजा हुआ चावल डाल गेहूं और पिछले दो साल से वहां से वहां लगवा 80% लोगों को इस प्रकार फ्री में रैसन मिला है उससे लोग जिंदार है गरीब लोगों का काम बोलने से मन देगा गरीब लोगों का गुजरा के लिए केंदर सरक्राइब दिया हुआ यह जो अन्य जंधन जोजना में अन्य जोजना में चावल डाल उससे गुजरा हो रही है लोगों को अगर नोकरी चाकरी पढ़ाई करना है पढ़ाई के लिए हमारे नजवानों को बैंगलूर या तो हैदरबाद जाना पढ़ता है और दवाई के लिए चिन्न में नहीं होता है और वहां होता है और वहां से पी-ए-म को एच-बी फिर्वर्नर को गाली दिना एक थैसन सा बन गया उद्धार में उनके नेता उनके बुंडे विपक्ष को विश्यस्तर के हमारे कार्करतों पर अत्याशार करते हैं मारते हैं पेड़ में टांग देते हैं उनका मनरोंजन का माध्यम है यह आप देशबर में विधिपावली बनाते हैं उसमें बम फोड़ते हैं पठाके फोड़ते हैं आवाज होता है यह साल में एक वार हमारे वहां तो हर महीना होता है अभी चार दिन पहले हाली सहर उत्तर चविस्टर ने एक बम ब्लास्ट हुआ गंगा किनारे में था बच्चे फुटबल खेल रहे जाड़ी में बॉल लाने गए तो बम फटा वहां और दो एक बच्चा उहीं मरा दो का सरीर चित्रा वित्रा हो गया गंगा में चला गया अभी उसका ढोकर मिला भी नहीं यह स्तीती है ऐसा कोई जिला नहीं जहां बंब सुन्दू की आवाज नहीं है लेकिन बंगाल में हर जिला में इस प्रकार आवाज आ रहा है और लोग दरे दरे वहां जिन्दा और जीवन बिता रहे हैं यह बड़ी चिंता की बात है है हमारे यह जो बंगाल के किसान सम्मान नी थी देश के दो लगवक 11 करोड से जादे लोग गरीब किसान इसे लवाननी थो रहे हैं दो साल से और अभी अभी हमारे वहां लगवक 72 लाग किसान इससे हगदार है और पिछले चुना हुआ हुआ महीं में उसके बाद लगा मुक्षमं को लगना चाहिए तो बंगाल के किसानों को यह सब देने की अनमुति उन दी लेकिन फिर भी यह 72 लोगों में से किबल 27 लाक लोग गरीब किसान को मिल रहा है बाकी लोगों को बंचीद रखा गया है उनका नाम और एड्रेस पोन नंबर उनका एकाउंट नंबर भेजना च कि अध़े साथ साथ जो द Away का आज का ट्रीटमेंट का कितना करचा सब जानते हैं बंगाल की जो फितल से इसलिए केंदर सरकार ने जो ये जो Ar Deusman भारत की जो जोजना दी है बंगाल के लोगों को उस्से बंचीद रखा गिया है करोड़ By Ragood लोगं को से लाव मिलने वाला था लेकिन वहां की सरकार की इस प्रकार नीती है किए बंगाल के लोगं को हर चीछ से बंचीत रेकिए और केंदर सरकार का किबर आलो, चुना किया जाए इससे लोग भी बंचीत हो रहे हैं यहां हमारे अभी साल में बहुत बड़ा तुफान आया दो दो बार आया पिछले साल आया हर साल लगबग आता है बंगाल में अभी उडिशा जैसा उसमें धान की फसल बहुत बड़ा नुक्सान हुआ खराब हो गया सबजी पूरा खराब हो गया अभी सबजी बहुत किमती है वहां और साथ-साथ आलू जो खेती होता है साथ-ाथ जिलो में हमारे बंगाल में काफी बड़ी मात्रा में आलू की उपई होती है वो भी खराब हो गया एक बार बोए लोग बीच खराब हो गया दुसरा बार भी खराब हो गया कुछ-कुछ थोड़ा बहुत हो रहा है लेकिन वहां की किसान को मदद करने के लिए वहां की सरकार त्यार नहीं है किसान रोते रह रहे हैं उनके पास कुछ नहीं है जो भी था उसमें खर्चा कर दिया अब खाने के लिए उनके पास नहीं है और आगले खेती क्या करें उसके लिए उनके पास कुछ नहीं है इस प्रकार भाएंकर परस्तिती में वहां की लोग गुजारा कर रहे है लेकिन उसका विरोध करने से आपको जेल में ठूसा जाएगा आपको मारा पीटा जाएगा चुनाओं के बाद लगबग 60 लोगं की हत्या हुई है CVN कारी हो रही है अभी लगबग 42,000 false cases हमारे कारकरता उपर हो रही है हम cases लड़ रहे है हजारों लोग घर से बाहर है भागे हो पुलिस के डर से हजारों लोग जेल में हैं अभी वहाँ लोकल बड़ी चुनाओं हो रहा है मिनिसिप्रेटीस का चार कर्परेशन का 108 मिनिसिप्रेटी का हुसना हुई है इसी का फाइदा उठा करके पुलिस ने अपने कारकरताओं के केस देखा घर से बाहर कर रहे कि उचुनाओं ना लड़ पाएँ आज की खबर है नामेणिसान रोका जा रहे है पुलिस के दवारा पुलिस खड़ा है वहां डंडा चला रहा है उनके गुंडा गिरे हुए हमारे करकरता नोमिनसान नहीं कर पा रहे हैं लोगतंत्र वहां केबल मात्र चर्चा का विशा है सेमिनर का विशा है बास्ता में लोगतंत्र है ही नहीं लोगतंत्र अधिकार मांगते हैं आकर कि लोगतंत्र अधिकार नहीं वहां बिरोधी का कोई करना मुखह मंत्री से लेकर सारे नेता बोलते हैं ये धन्यतंत्र के लिए बहुत बड़ी एक चुनोती है बहुत बड़ा धोका है धन्यतंत्र का अपमान है इसका मैं विरोत करता हूं और मानिया अध्यक जी मुझे बोलने के लिए मोका दिया इसलिए धन्यवाद करता हूं इस बाजेट को समर्थन करता हूँ, सारे महा परतिनिदियों से मैं निवेदन करता हूँ, इस बाजेट को पारित करने के लिए सहमत्री से पारित हो, कि आगे चलके खुशालिया मरदेश मा आए, धन्यवाद. बहुत बहुत धन्यवाद, स्री कादीर अनंद जी.